दोस्तों, शाम पांच बजे आपका ऑफिस से घर जाने का समय, उसी समय आपका बॉस आपको एक हंड्रेड नंबर्स की एक लिस्ट लाकर देता है और आपको कहता है कि आप इन सभी नंबर्स को वर्ड्स में कन्वर्ट करो। तो आप क्या करोगे? जैसे ये लिस्ट आपके सामने, आप इसको एक एक को कन्वर्ट करना स्टार्ट करोगे तो जैसे आप इसको लिखोगे F I V E five thousand T H O U S A N D five thousand, तो इस तरीके से अगर आप इसको लिखोगे तो आपको मिनिमम एक घंटे का समय जरूर लगेगा। आज मैं आपका ये एक घंटा बचाने वाला हूं। कैसे बचाऊंगा वो आप देखना। मैं सिर्फ एक ही ट्रिक में आज आपका ये पूरा एक घंटा बचा दूंगा। तो देखते हैं ये ट्रिक कैसे यूज होती है, कैसे इस ट्रिक को बनाया जाता है। Let's begin this video. दोस्तों, मैं राजेंद्र भास्कर स्वागत करता हूं आपका R Kay Educational YouTube channel में। दोस्तों, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल सब्सक्राइब कीजिए ताकि ऐसे ही मजेदार वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके। अब हम देखते हैं कि इन सभी नंबर्स को कैसे हम ट्रिक के द्वारा फटाफट इनको वर्ड्स में कन्वर्ट कर दें। तो इसके लिए देखो, मैं इस नंबर्स को एक बार डिलीट कर देता हूं और सभी को क्या करते हैं, सभी को देखो यहां से हम कॉपी कर लेते हैं कंट्रोल सी से और यहाँ पे इनको पेस्ट कर दिया हमने। पेस्ट करने के बाद में सबसे पहला नंबर है उसको हम क्या करते हैं, सेलेक्ट कर लेते हैं। सेलेक्ट करने के बाद में हम कहाँ जाएंगे, देखो मैं थोड़ा सा जूम करता हूँ स्क्रीन को। हम कहाँ जाएंगे, हम व्यू के अंदर जाएंगे और व्यू में जाने के बाद किसमें जाएंगे, मैक्रोज के अंदर जाएंगे। ये देखो यहाँ पे मैक्रोज है, मैक्रोज पे हम क्लिक करके यहाँ पे मैक्रो का नेम डालेंगे। जैसे मैंने यहाँ पे लिख दिया, कुछ भी नाम डाल सकते हो आप, यहाँ पे अपना खुद का नाम भी डाल सकते हो। जैसे मैंने यहाँ पे लिखा आर ए जे और लिखकर इसको क्रिएट कर दिया। क्रिएट करने के बाद में देखो आपके पास कुछ इस तरीके का विंडो खुल के आता है। मैं थोड़ा सा इसको स्क्रीन को छोटा करता हूँ। ये देखो कुछ इस तरीके का आपके सामने स्क्रीन खुल के आते हैं। इसको आप क्या करो, यहाँ वाले मैटर को आप डिलीट कर दो। डिलीट करने के बाद में हम यहाँ पे क्या करेंगे, देखो यहाँ पे हम कुछ टेक्स्ट है हमारे पास, उसको मैं पेस्ट कर देता हूँ यहाँ पे। तो ये कर दिया। आप घबराना मत, क्योंकि ये टेक्स्ट का एक लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर दे दूंगा, जहां से इस टेक्स्ट को आप कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट कर सकते हो। तो इस टेक्स्ट का पूरे का लिंक अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दे दिया जाएगा। अब यहाँ से जाएंगे हम, थोड़ा सा स्क्रीन को जूम करते हैं, यहाँ से जाएंगे फाइल टैब के ऊपर और फाइल टैब के अंदर नीचे क्या लिखा हुआ है, close the return to Microsoft Word. या तो आप ये प्रेस करो या फिर आप ऑल्ट प्लस क्यू भी प्रेस कर सकते हो। तो उसके लिए हम इसको यहाँ से क्लिक कर देते हैं। क्लिक करते ही ये देखो यहाँ पे हम वापस पहुंच चुके हैं। अब हम क्या करते हैं, इसको हम सेलेक्ट करते हैं और सेलेक्ट करने के बाद कहाँ जाएंगे, मैक्रो के अंदर जाएंगे। मैं इसको थोड़ा जूम कर देता हूँ। मैक्रो के अंदर जाएंगे और मैक्रो के अंदर देखो ये जो मैक्रो हमने बनाया था उसका नाम आ गया। अगर एक से ज्यादा होंगे तो यहाँ और भी नाम आ जाएंगे। तो हम इसको सिलेक्ट कर लेते हैं और क्या करते हैं, रन करते हैं। ये देखो रन करते ही इसने कन्वर्ट कर दिया उसको। जैसे आप इसको सिलेक्ट करो, मैक्रो पे जाओ और रन कर दो।
ये देखो, ये भी कन्वर्ट हो गया। अब आप कहोगे एक एक के ऊपर जाकर कन्वर्ट करेंगे तो इसमें काफी टाइम लग जाएगा। तो इसके लिए हम क्या करें, एक शॉर्टकट की बना ले, जिससे उस शॉर्टकट की को जैसे हम प्रेस करेंगे तो ये ऑटोमेटिक कन्वर्ट हो जाएगा। तो उसके लिए हम क्या करते हैं, हमारा जो रिबन्स है इसके अंदर जहां भी खाली जगह दिखाई दे रही है वहां पे माउस से क्या करते हैं, राइट क्लिक करते हैं। और देखो आपको दिखाई नहीं दे रहा, मैं थोड़ा जूम करता हूं। यहाँ पे हम कहाँ जाएंगे, कस्टमाइज द रिबन के ऊपर क्लिक करेंगे हम। क्लिक करने के बाद में कुछ इस तरीके का विंडो हमारे सामने ओपन होके आएगा, जिसके अंदर हम क्या करेंगे, कस्टमाइज पे क्लिक करेंगे और ये देखो कुछ इस तरीके का विंडो हमारे सामने खुल के आ गया। अब यहाँ पे देखो कैटेगरीज हैं, इनके अंदर आप नीचे चलो नीचे चलो और यहाँ पे देखो मैक्रो आया है, इस मैक्रो को हम सेलेक्ट करते हैं और ये देखो इधर हमारा मैक्रो आ चुका है। अब ये देखो नीचे क्या दिखाई दे रहा है आपको, प्रेस न्यू शॉर्टकट की, कि यहाँ पे आप कोई शॉर्टकट की यूज करो। तो आप जैसे हम यहाँ पे लिखते हैं, हम कोई भी शॉर्टकट की लगा सकते हो आप। जैसे मैंने कंट्रोल और आर लिख दी यहाँ पे, कंट्रोल प्लस आर हमने शॉर्टकट की डाल दी। यहाँ पे देखो मैं आपको एक बात बता दूं, क्योंकि आप यहाँ पे कंट्रोल लिखोगे तो आपसे कंट्रोल लिखा नहीं जाएगा, आप काफी परेशान हो जाओगे कि उस, आपने सर कैसे लिख दिया, ये हमसे लिखा नहीं जा रहा। तो मैं इसके लिए आपको बता दूं कि आपको कंट्रोल लिखने की जरूरत नहीं यहाँ पे, आप कंट्रोल की को प्रेस करके और जो भी की आपको दबानी है, जैसे हमने शॉर्टकट की आर लेनी थी तो उसको हमने कंट्रोल की को प्रेस करके रखो और आर प्रेस कर दो, करते ऑटोमेटिक यहाँ पे प्लस का साइन बीच में ऑटोमेटिक आ जाएगा। इसलिए आप control C T R L लिखोगे तो वो नहीं लिखा जाएगा यहाँ पे, ठीक है। अब लिखने के बाद में देखो नीचे क्या लिखा हुआ है, इधर असाइन लिखा हुआ है। असाइन के ऊपर हम क्लिक करते हैं, क्लिक करते ही हमारा शॉर्टकट की इसको क्या हो चुकी है, देखो करंट शॉर्टकट की आ चुकी किसकी, राज मैक्रो की। अब यहाँ पे हम इसको क्या करते हैं, क्लोज, और क्लोज करने के बाद में यहाँ से भी इसको क्या कर देंगे, ओके कर देंगे। ओके करते हैं हमारी शॉर्टकट की तैयार हो चुकी है। देखो अब हम इसको सेलेक्ट करते हैं और कंट्रोल आर प्रेस किया, इसको भी सेलेक्ट किया हमने और कंट्रोल आर प्रेस किया, ये देखो, ये देखो, ये देखो, इस तरीके से हम फटाफट उसको सेलेक्ट किया और उसके साथ हमने कंट्रोल प्लस आर लगाते ही क्या हो रहा है, हमारा पूरा वर्ड्स में कन्वर्ट हो रहे हैं नंबर्स। ये देखो सभी जो जो भी हमारा था वो वर्ड्स में कन्वर्ट हो गया। ये हमारी नंबर्स को वर्ड में कन्वर्ट करने की पूरी छोटी सी एक प्रोसेस थी जिसको हमने यूज किया। अब ये हमारे लिए लाइफ टाइम क्या बन चुकी है, इसके अंदर एक शॉर्टकट की तैयार हो चुकी है। जैसे मैंने यहाँ पे शॉर्टकट की कंट्रोल प्लस आर लगाई, आप अपनी इच्छा से कुछ भी लगा सकते हो वहां पे। तो ये हमारा तैयार हो गया। अब हमारा काम घंटों का काम कुछ एक मिनट के अंदर ही कंप्लीट हो चुका है। तो ये था दोस्तों आज का हमारा टॉपिक। आई होप दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो प्लीज दोस्तों इसको लाइक जरूर करना और जितना हो सके अपने दोस्तों के पास इसको शेयर करना। तो जल्द मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।